Counselling का मतलब ये होता है बहुत पेशेंसफुली करनी है काउंसलिंग। जब आपकी रैंक कम होने लगती है तो आपको पेशेंसफुली काउंसलिंग करनी पड़ेगी और पेशेंस बच्चे नहीं रख पाते हैं। हम बहुत कोशिश करते हैं बच्चों को समझाने का कि बेटा मान जाओ, थोड़ा वेट कर लो, थोड़ा वेट कर लो, लेकिन नहीं। Hello friends, welcome to our channel the Menta. और आज के वीडियो में बात करेंगे 75% के क्राइटेरिया को लेकर के बच्चों में जो समस्या चल रही है, जो एंजाइटी चल रही है, उसमें उसके बारे में बच्चों को इतना परेशान नहीं होना चाहिए, क्योंकि अभी बोर्ड ने अपने टॉप 20, काफ़ी सारे बोर्ड ने अपने टॉप 20 परसेंटाइल जारी नहीं किया है। पिछले साल 2021 और 2022 में परसेंटेज जो आपका ट्वेल्थ का परसेंटेज है उसका क्राइटेरिया हटा दिया गया था। 2022 में भी ऐसा ही होगा, बच्चे ऐसी संभावना ऐसी उम्मीद लगा के बैठे हुए थे, लेकिन इस बार 75 और 65 कैटेगरी वाले बच्चों के लिए लगा दिया। अब ये टॉप 20 परसेंटाइल का और 75 में थोड़ा सा डिफरेंस है, इसको लेकर के बच्चों में बड़ा कंफ्यूजन है। देखिए होता क्या है, टॉप 20 परसेंटाइल जब बोर्ड जारी करेगा तो जरूरी नहीं है कि आपका यूपी बोर्ड है या फिर आईसीएसई बोर्ड है आपका, या फिर आपका जो सीबीएसई बोर्ड है, या फिर आपका जो बिहार बोर्ड है, या फिर आपका जो उत्तराखंड बोर्ड है, हरियाणा बोर्ड है, अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट आपके जो स्टेट बोर्ड हैं, हो सकता है जनरल कैटेगरी या ओबीसी कैटेगरी या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो बच्चे हैं उनका टॉप 20 परसेंटाइल इससे भी कम हो जाए। हालांकि ये बात अभी तक कहीं ब्राउजर में क्लियर भी नहीं की गई टॉप 20 परसेंटाइल में कैसे किस, किस तरीके से क्या क्या होना है। आईआईटी गुवाहाटी कंडक्ट करवा रहा है इस बार एग्जाम को। 14 शिफ्ट में आपका ये एग्जाम होने वाला है, 24 जनवरी से 31 जनवरी के बीच में। 12 जनवरी आपका फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, ये सब डिस्कस जो है बहुत सारे वीडियोस में आप देख रहे होंगे, बहुत सारी बातें चल रही हैं, कोचिंग संस्थान इस पर बात कर रहे हैं, बड़े बड़े संस्थान इस पर बात कर रहे हैं। लेकिन आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, हमने पिछले वीडियो में बात किया था कि आईआईटीज का जो जनरल कैटेगरी cut-off होता है, हमने उस पर बात किया था कि पिछले साल का प्रीवियस ईयर का 2017 से लेकर के 2022 तक का क्या cut-off देखने को मिला है, क्लोजिंग रैंक क्या देखने को मिला। तो आज की वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं कैसे आप अपनी jee mains की रैंक को यूज करेंगे और कहां-कहां यूज कर सकते हैं। मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि लगभग 55 से 60,000 बच्चा है जो नेशनल इंपॉर्टेंस के Colleges में जाता है। किसमें जाता है? आईआईटीज में, जितने जो कि आपके 23 हैं, एनआईटीज में जो कि आपके 32 हैं, उसके बाद ट्रिपल आईटीज में जो कि आपके 26 हैं, उसके बाद जीएफटीआई जो कि आपके इस समय कितने हैं, 33। ये 114 Colleges के लिए jee mains का एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है। हर बच्चे का टारगेट और पर्पस यही होता है कि भाई ये इनमें से कोई हमको कॉलेज मिल जाए। पर इनकी सीट्स के बारे में मैंने पिछले वीडियो में बता दिया था कि इतनी, इतना बच्चा जो है इसमें जाता है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट हैं, लास्ट वीडियो में बताया भी था, प्राइवेट में बहुत अच्छे अच्छे संस्थान हैं, सेमी गवर्नमेंट के बहुत सारे अच्छे अच्छे कॉलेज हैं, सेंट्रल के बहुत सारे संस्थान हैं जहां पे आप अपनी jee mains की रैंक को यूटिलाइज करके वहां पे एडमिशन ले सकते हो। पहले ही बताया था, फिर बता दे रहा हूं, 1600 से ऊपर लगभग इंजीनियरिंग कॉलेज है जो jee mains की रैंक को एक्सेप्ट करते हैं। किस किस स्टेट में मैंने आपको बताया 30 से ऊपर काउंसलिंग होती है जहां आप अपनी jee mains की रैंक को यूटिलाइज कर सकते हैं। अब प्रॉब्लम यह आ जाती है कि भाई जोसा में कौन कौन से कॉलेज पार्टिसिपेट करते हैं, सेम वही 114 कॉलेज जो आपके हैं, इसको लेकर के बड़ा बड़ा कंफ्यूजन है। तो इसको हम, इसकी हम लोग आज बात नहीं करने वाले हैं, हम लोग बात करने वाले हैं उन Colleges की। कुछ कुछ कॉलेज बीच में ऐसे हैं जिसके बारे में मैं बताऊंगा कि कौन कौन से कॉलेज जोसा से मिलते हैं, कौन कौन से कॉलेज, कॉलेज आपको state counselling से मिलते हैं और state counselling में कितनी सारी काउंसलिंग होती हैं, उसमें कौन कौन से कॉलेज पार्टिसिपेट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, आपका स्टार्ट करते हैं जो आपकी नेशनलाइज काउंसलिंग होती है, कौन सी, जैक दिल्ली।
अगर किसी बच्चे का पचहत्तर परसेंट नहीं आ रहा है या टॉप ट्वेंटी परसेंटाइल में वो नहीं बन पा रहा है किसी वजह से, तो जैक दिल्ली उसके लिए सबसे बेहतरीन counselling मानी जाती है। उसके बाद होती है आपकी आईपीयू। जैक दिल्ली और आईपीयू दो ऐसी counselling हैं जिसमें इतने बेहतरीन कॉलेज हैं, इतने अच्छे संस्थान हैं कि कहीं ना कहीं वो अगर देखा जाए तो आईआईटी और एनआईटी के भी इक्विवेलेंट माने जाते हैं। और अगर प्लेसमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर बाकी चीज़ों को आप देखोगे उठा करके, अगर अंदर जाकर के वीडियोस में या फिर कॉलेज की वेबसाइट वगैरह खोल के देखोगे, हालांकि गवर्नमेंट संस्थान अपनी वेबसाइट पर बहुत तड़क भड़क नहीं लिखते हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं दिखाते हैं प्राइवेट के जैसा, लेकिन फिर भी आपको कुछ ना कुछ देखने को मिल जाएगा कि जो बच्चे पढ़ते हैं, जो बच्चे बताते हैं, मैं उस हिसाब से बता रहा हूँ। जैक दिल्ली में आपका जो कॉलेज सबसे बेहतरीन है वो आपका डीटीयू, जिसको हम पहले दिल्ली कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग के नाम से जानते थे। उसके बाद आपका कॉलेज आ जाता है एनएसयूटी, जिसको हम नेताजी सुभाष इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के नाम से जानते थे। तीसरे नंबर पे आपका कॉलेज जो आता है वो आपका ट्रिपल आईटी दिल्ली है। थोड़ी फीस ज़्यादा है, cut-off भी काफ़ी अच्छा रहता है। इनके cut-off के बारे में मैंने कई सारे वीडियो में बताया भी, आगे भी मैं आपको बता दूंगा। लेकिन हाँ, ये मान के चलो कि लगभग पचास हज़ार से सत्तर हज़ार, ठीक है, या लगभग एक लाख तक भी आपकी रैंक आ जाती है तो ट्रिपल आईटी दिल्ली को छोड़ करके आपका एक डीएसयू करके कॉलेज है, दिल्ली स्किल एंटरप्रेन्योर यूनिवर्सिटी, ये नया ओपन हुआ था, हालांकि पुराने ही कैंपस है आईपीयू के, कन्वर्ट कर दिया बस नाम इसका। और एक कैंपस आपका आ जाता है आईजीडीटीयू, इसको बोलते हैं Indira Gandhi Delhi technological university for womens, ठीक है, इसको बोलते हैं आईजीडीटीयू। तो ये आपका वुमेन्स का कॉलेज है। ये कॉलेज है D T U, N S U T, triple I T, D S U, उसके बाद आई जी डी टी यू, ये आपको मिलते हैं जैक दिल्ली की counselling से। तो ये आपका हो गया। अगर आपका 75 नहीं है तो आप इन कॉलेजेस को अप्रोच कर सकते हो। अगर आप दिल्ली रीजन से हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तब भी आप यहाँ पे जा सकते हो, एडमिशन ले सकते हो। 15% सीट के लिए ऑल ओवर इंडिया के किसी भी स्टेट का बच्चा जैक दिल्ली की counselling में पार्टिसिपेट कर सकता है और इन कॉलेजेस को ऑप्ट कर सकता है, ठीक है। ये हो गया हमारा। नेक्स्ट नंबर पर हमारी counselling आती है आईपीयू। आईपीयू में भी अगर आपका 75% नहीं है बच्चों तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, आईपीयू counselling में पार्टिसिपेट करिए। और यहाँ पे जो आपके कॉलेज हैं वो कौन कौन से हैं, एक आपका यूएसआईसीटी है, बहुत बेहतरीन कॉलेज है, फाइव ईयर कोर्सेज के लिए, मिलता नहीं है पच्चीस तीस हज़ार रैंक के बाद, लेकिन फिर भी अगर पच्चीस तीस हज़ार के अराउंड आपका रैंक आ जाता है तो आप ले सकते हो। इसी का एक कैंपस है यूएसएआर, इसको बोलते हैं आप, ये ऑटोमेशन रिसर्च का कॉलेज है और ये भी बहुत अच्छा नया ओपन हुआ था 2021 में। देन उसके बाद हमारा कॉलेज है महाराजा अग्रसेन, एम ए आई टी बोलते हैं। देन हमारा कॉलेज है महाराजा सूरजमल, एम एस आई टी बोलते हैं। G T B I T Guru Tegh Bahadur करके हमारा कॉलेज है। उसके बाद हमारा विद्या भारती पीठ कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग है। ये हमारे डॉक्टर अखिलेश दास गुप्ता करके हमारा एक कॉलेज है, ठीक है। ये हमारे अच्छे कॉलेज हैं, एच एम आर है, बहुत सारे फिर यहाँ पे कॉलेज आपको देखने को मिल जाएंगे। और आपका भगवान परशुराम है, इस टाइप के कॉलेज आपको आईपीयू से मिलते हैं। कॉलेज तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो जो मोस्ट पॉपुलर कॉलेज है वो यही है। यहाँ पे भी आपका 75% अगर नहीं है तो आपको आराम से एडमिशन मिल जाएगा, परेशान होने की जरूरत आपको बिल्कुल नहीं है। आराम से एवरेज पैकेज 15 से 20 लाख और हाईएस्ट पैकेज आपको 35 से 40 लाख यहाँ पे देखने को मिल जाता है बच्चों को, कहाँ पे, आईपीयू के कॉलेज। तो ये आपका आईपीयू हो गया। देन हमारी जो counselling है वो हमारा है यूपी टेक। यूपी के जितने भी बच्चे हैं दो हज़ार बीस तक यूपीएच डबल ई के नाम से एग्जाम हुआ करता था, UPH double E, Uttar Pradesh state entrance examination इसको बोलते थे, जो कि आपका एकेटीयू करवाता था। इसको हम पहले यूपीटीयू के नाम से जानते थे, फिर आपका एकेटीयू हो गया, ठीक है। तो ये एकेटीयू हमारी यूनिवर्सिटी लखनऊ में बनी हुई है, यूपीएच डबल ई इसका एक संस्था, संस्था थी, बॉडी थी गवर्नमेंट, जो कि आपका यूपीएच डबल ई का एग्जाम करवाती थी। डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज के लिए एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता था, लेकिन 2021 में ये एग्जाम बंद कर दिया गया। किसके लिए? केवल बीटेक के लिए, ओनली बीटेक के लिए एग्जाम बंद कर दिया गया। तो 2016 तक इसमें एचबीटीयू और आपका ट्रिपल एम यू टी गोरखपुर, ठीक है, इस टाइप के भी कॉलेज इसमें थे, लेकिन 2016 में ये कॉलेज दोनों अलग हो गए। ये आपकी स्टेट की टेक्निकल यूनिवर्सिटी इनको बना दिया गया। अब ये कॉलेज अपनी अलग से काउंसलिंग करवाते हैं और jee mains की रैंक को एक्सेप्ट करते हैं। मैंने बहुत सारे वीडियोस में आपको बताया इनके बारे में, ठीक है। तो हमारा अब बचा कौन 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 से कॉलेज में बचे हुए हैं जो हमारे बेहतरीन कॉलेज हैं, वो हमारा सबसे पहले नंबर वन पे आता है आईआईटी लखनऊ, यूपी के हो या यूपी से बाहर के हो, ठीक है। रैंक आपका अगर पचास हजार है, साठ हजार है, मतलब आप मान के लिए 94 percentile, 95 percentile, 93 percentile, 92 percentile, 91 percentile, 90 percentile, 88 percentile, 87 percentile, 85 percentile, even आपका 80 परसेंटाइल भी अगर आता है, 2 लाख तक रैंक अगर आपका बच्चों आ जाता है, 2 लाख ऑल इंडिया रैंक, अब मिलने को तो 3-3 4 लाख रैंक पे भी मिला है, मतलब आपका 80 से भी कम अगर परसेंटाइल हो जाता है, 79 परसेंटाइल तक अगर आपका जाता है, तो आप समझिए कि यहाँ पर भी आपको 75% वाला क्राइटेरिया दिखाने की जरूरत नहीं है। और कॉलेज में बता दे रहा हूँ कौन कौन से आपको मिलते हैं, आप देख लीजिए कॉलेज कौन कौन से आपको मिलते हैं। इससे, इससे आपको जो कॉलेज मिलने वाले हैं वो ये कॉलेज मिलने वाले हैं। देखिए नंबर 1 जो आपका कॉलेज है वो आपका है आईआईटी लखनऊ, बहुत अच्छा कॉलेज है, 35-40 के अराउंड हाईएस्ट पैकेज जाता है। और अगर रेयर ब्रांच की हम केमिकल की अगर बात करेंगे तो बच्चों केमिकल इंजीनियरिंग यहाँ पे आराम से 4 लाख रैंक पे पिछले साल भी मिली है और 4 लाख रैंक पे इस साल भी मिली है। मैं एक बार अलॉटमेंट लेटर आपको किसी वीडियो में दिखा दूंगा, अगर यकीन नहीं मानते बच्चे। कई सारे बच्चे बोलते हैं कब मिली, किस राउंड, बिल्कुल लास्ट वाले राउंड में। पेशेंस रखना पड़ेगा। अगर लाइन में सबसे पीछे लगे हो, सिंपल सा फंडा है, अगर लाइन में सबसे पीछे लगे हो तो भैया मंजिल तक पहुंचने में देर तो लगेगी, लेकिन मंजिल मिलेगी। सबसे पहले जो लाइन में लगा हुआ उसको पहले मिल जाएगी, सबसे बाद में जो लाइन में लगा हुआ उसको बाद में मिलेगी, लेकिन आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। आगे वाले और पीछे वालों के बीच में जो भीड़ है उस भीड़ का को आगे बढ़ने का इंतजार करिए। अब आप भीड़ से हट जाएंगे तब तक आपकी जगह पे कोई और लग जाएगा। ये भी तो होता है ना कि मैं लाइन छोड़ के बढ़ जाऊं। और लाइन का ये सिद्धांत है, कभी भी आप देखें कि रेलवे स्टेशन में या कहीं भी मंदिर में कहीं आप जाइए, कभी भी आप लाइन में लगे होंगे, आपको कभी भी ऐसा लगता है कि मैं ये लाइन छोड़ के कहीं दूसरी में लग जाऊं, जैसे ही आप लाइन से हटोगे वो लाइन तेजी से आगे बढ़ने लगती है। तो ये थोड़े छोटे छोटे सिद्धांत हैं जो आपको फॉलो करने पड़ेंगे। लेकिन काउंसलिंग का मतलब ये होता है बहुत पेशेंसफुली करनी है काउंसलिंग। जब आपकी रैंक कम होने लगती है तो आपको पेशेंसफुली काउंसलिंग करनी पड़ेगी, और पेशेंस बच्चे नहीं रख पाते हैं। हम बहुत कोशिश करते हैं बच्चों को समझाने का कि बेटा मान जाओ, थोड़ा वेट कर लो, थोड़ा वेट कर लो, लेकिन नहीं। अफोर्ड, अफोर्ड कर सकते हैं अगर आपके लिए अफोर्डेबल है, कैपेबल आप हैं, तो प्राइवेट भी एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, लेकिन प्राइवेट ही ऑप्शन है। पहले से ही घर वालों को बोल दिया नहीं मुझे तो प्राइवेट में जाना क्योंकि मेरा दोस्त वहां पे गया, ऐसा बिल्कुल नहीं होना है। अगर पैसा बच रहा है उसको बचा लीजिए। प्राइवेट के बारे में भी बताएंगे, बहुत सारे कॉलेज में प्राइवेट भी हैं। आईआईटी लखनऊ है, केएनआईटी सुल्तानपुर है, बहुत बेहतरीन कॉलेज है। वी वी आई टी झांसी है, वी आई टी झांसी इसको बोलते हैं, Bundelkhand institute of engineering and technology, देन उसके बाद आपका यूपीटीटीआई कानपुर है, बहुत अच्छा कॉलेज है। उसके बाद आपका एआईटीएच कानपुर है, Ambedkar institute of technology for handicap इसको बोलते हैं। उसके बाद आपका इसमें कॉलेज आ जाता है जेएसएस नोएडा, बहुत बेहतरीन कॉलेज है जेएसएस नोएडा। जेएसएस नोएडा में अगर आप देखेंगे तो मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल या सिविल जैसी ब्रांचेज जब किसी बच्चे को एचबीटीयू कानपुर में मिल रही होती है ना, तो वो इनको छोड़ करके जेएसएस नोएडा को प्रेफर कर लेता है। हालांकि फीस लगभग लगभग बहुत डिफरेंस नहीं है, यहाँ भी फीस लगभग डेढ़ लाख के आसपास हो गई है, यहाँ भी फीस लगभग इतनी ही है। तो बच्चा फीस को देखते हुए इस कॉलेज को ऑप्ट कर लेता है, क्योंकि लोकेशन वाइज भी बहुत अच्छा है दिल्ली के अंदर, मतलब नोएडा के अंदर। उसके बाद आपका कॉलेज आता है अजय कुमार गर्ग इंजीनियरिंग कॉलेज, बहुत बेहतरीन कॉलेज है। देन उसके बाद आपका आता है काइट गाजियाबाद, जिसको बोलते हैं हम लोग KIET, Krishna institute of engineering technology. उसके बाद आपका आ जाता है कॉलेज एवीएस, ये आपका एवीएस आईटी है, एवीएस इंजीनियरिंग कॉलेज, कई दोनों हैं वहाँ पे। उसके बाद आपका कॉलेज आ जाता है जीएल बजाज, ठीक है, ये आपके प्राइवेट कॉलेज हैं जिनको आप ऑप्ट कर सकते हो। उसके बाद आपके बहुत सारे आइडियल है, एक्यूरेट है, उसके बाद वहाँ पे आपका जो है मंगल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, देन उसके बाद आपका जीएनआईटी है, जीएनओटी है। तो ये आपके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वहाँ पे कॉलेज बने हुए हैं। के एन मोदी है, एमआईटी मेरठ बहुत अच्छा कॉलेज माना जाता है, मेरठ इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ये अच्छा कॉलेज किसी जमाने में बहुत अच्छा था, लेकिन अभी भी ठीक ठाक चल रहा है। इन कॉलेजेस को आप ऑप्ट कर सकते हो प्राइवेट के लिए, और यहाँ पे लगभग एक से डेढ़ लाख के बजट में एडमिशन आपका हो जाता है। तो ऐसे बहुत सारे कॉलेज हैं जहाँ पे आप jee mains की रैंक को यूटिलाइज करके एडमिशन वहाँ पे ले सकते हो। ये तो हो गया आपकी काउंसलिंग, और भी काउंसलिंग है, ऐसा नहीं कि और काउंसलिंग नहीं होती, बहुत सारी काउंसलिंग होती हैं जहाँ पे आप जा सकते हो। इसी तरीके से काउंसलिंग के रिगार्डिंग हर छोटी बड़ी अपडेट मैं आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूँ। टॉप ट्वेंटी परसेंटाइल आने का वेट करिए। हो सकता है कि आप जिस बोर्ड से परीक्षा पास किए ट्वेल्थ की, उस बोर्ड में परसेंटाइल जो टॉप ट्वेंटी का मैट्रिक निकल के आएगा वो सेवेंटी फाइव से कम हो, हो सकता है 75 से ज़्यादा हो, ये डिपेंड करता है जब ये डिक्लेयर हो जाएगा। तो आईआईटी गुवाहाटी के जो भी डिसीजंस होंगे, जो भी वो अपना निकालेंगे, उसका वेट करिए और एग्जाम की तैयारी करते रहिए। jee mains में जितने भी बच्चे 2023 में बैठने जा रहे हैं उनको बस एक बात बोलना चाहता हूँ कि बाकी चीज़ों पर फोकस ना करके केवल फोकस करिए अपनी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स की प्रिपरेशन पे, कि नब्बे नंबर में जो आप जो, जो आपका तीन सौ नंबर का जो पेपर होता है, नब्बे में जो आपको पचहत्तर क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं वो किस तरीके से करने हैं, कितना आपको गेन करना है, कितने नंबर पर कितना परसेंटाइल बनेगा, उस परसेंटाइल पर कितनी रैंक बनेगी, उस रैंक पर कौन सा कॉलेज मिलेगा। इन सब बातों पर अगर फोकस करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि यही आपका गोल है, यही आपका विजन है, यही आपका मिशन और टारगेट होना चाहिए, तभी आप एक अच्छे इंस्टीट्यूट तक पहुंच पाएंगे। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे।